दोस्तों, सफ़ेद बाल जो कि आम समस्या है, मुझे लगता है कि ये सफ़ेद बालों की समस्या बच्चे, बड़े, बुजुर्ग सभी लोगों को है। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर के आई हूँ। इस नुस्खे को अगर आपने इस्तेमाल किया तो सारे सफ़ेद बाल आपके काले हो जाएंगे। आप जो केमिकल लगाते हैं भर भर के, वो केमिकल मत लगाइए, इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। घरेलू नुस्खे कभी भी आ, क्या होता है, साइड इफेक्ट नहीं होता इनका, और स्थायी रूप से फ़ायदा भी करते हैं। नेचुरल कलर आएगा और आप भूल जाएंगे सफ़ेद बालों को। तो अगर आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से तो इस नुस्खे का करिए इस्तेमाल और वीडियो पूरा देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ पर हमें सबसे पहली सामग्री जो लेनी है ये है दोस्तों आंवला पाउडर। आंवला पाउडर यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले लिया है। आप अपने बालों के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। आंवला पाउडर में भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, जो कि हमारे बालों के लिए इतना अच्छा होता है, बालों में चमक लाता है, बालों की ग्रोथ अच्छी करता है। अगर आपके बाल बिल्कुल रूखे सूखे बेजान हो चुके हैं तो आपके बालों में जान आ जाएगी। आपकी अगर पतली चोटी बनती है तो चोटी मोटी बनने लगेगी और बालों में नेचुरल कलर भी लाएगा, यानी कि काला करेगा जड़ से। दूसरी सामग्री मैंने लिया है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर मैंने एक चम्मच लिया है, यानी कि बराबर क्वांटिटी में लेना है। अगर आपके बाल बड़े हैं या लंबे हैं, जैसे भी हैं, उस हिसाब से आप कम ज़्यादा इसको कर सकते हैं, ठीक है। कॉफ़ी में दोस्तों क्या होता है, कॉफ़ी में दोस्तों भरपूर मात्रा में कैफीन होता है और ये हमारे बालों को जड़ से काला करने में बहुत तेज़ी से फ़ायदा करता है। इसके साथ साथ ये जो कॉफ़ी पाउडर है आपके बालों में चमक अच्छी लाएगा, ग्रोथ भी अच्छी करेगा। आप बोलेंगे वही बात बोल रही है, मैं क्या करूं, दोनों रेमेडी ऐसी हैं कि एक ही काम करती हैं, यानी कि बालों को लंबा घना काला सिल्की सानी बनाती हैं। दो मुँह बालों की प्रॉब्लम है तो वो भी ख़त्म करेगी, बालों का पीएच लेवल भी बढ़ाएगा और बालों को जड़ से काला करेगा। कलर तो आपके बालों में एक बार में ही लेकर के आएगा। अब अगली सामग्री यहाँ पर डाल दिया है नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। नारियल के तेल, नारियल के तेल में भर भर के प्रोटीन होता है, विटामिन होता है, जो कि आपके बालों को पोषक तत्व देता है, बालों को जड़ों से मजबूत बनाता है और बालों को रिपेयर करता है। दोस्तों आपके बालों में कभी भी रूसी नहीं होने देगा, ठीक है, और जड़ से काला भी बनाता है। इसके बाद में हम डालेंगे ये एलोवेरा, क्या एलोवेरा जेल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एलोवेरा का जूस डाला है, जो कि अगर आपके पास में ताज़ा मिल जाए तो ताज़ा लीव लीव लीजिए, यानी कि ताज़ा पत्ती ले लीजिए एलोवेरा की, उसमें से पल्प निकाल करके मिक्सी के जार में डालिए और उसका जेल बना लीजिए, ठीक है। तो आपका ये आपका जेल बन जाएगा, यानी कि जूस बन जाएगा, थोड़ा सा पानी डाल करके, या फिर इसको ऐसे ही बना लें, वो तो वैसे ही पानी वाला होता है। तो मैंने यहाँ पे मार्केट का लिया है, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है जूस, करीबन एक चम्मच मैंने इसमें एलोवेरा जूस डाल दिया है।
ठीक है दोस्तों, अब एलोवेरा जूस क्या करता है, अगर जैसे कि अब गर्मियों का मौसम चल रहा है, कहीं बालों में खुजली हो रही है, स्कैल्प में खुजली हो रही है, कहीं नमी की वजह से आपके रैशेस हो जाते हैं स्कैल्प में, ठीक है, धूल मिट्टी गंदगी हमारे क्या होता है बालों की जड़ों में जम जाता है, जिससे कि आपके रोम छिद्र बंद हो जाते हैं। और ये एलोवेरा जेल क्या करता है, आपके स्कैल्प को बिल्कुल क्लीन करेगा, डेड स्किन को रिमूव करेगा और आपके जो आपके अनहेल्दी बाल हैं बालों को हेल्दी बनाएगा। क्यों? क्योंकि एलोवेरा में भरपूर मात्रा में पोषक तत्व तो भरे पड़े हैं, सच बता रही हूँ। अगर मैं आपको गिनवाऊँ ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अच्छा, एक आपसे रिक्वेस्ट है, Beauty tips Namrata चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना, क्योंकि आपके लिए मैं बेहतरीन वीडियो लेकर के आती हूँ। कोई भी फेक वीडियो नहीं, आप जो भी मेरा नुस्खा यूज करेंगे आपको फ़ायदा ही फ़ायदा करेगा, यानी कि नुकसान बिल्कुल नहीं करेगा। मैं आपको बता दूँ, करके देखना। अच्छा ठीक है, सारी चीज़ों को हमने कर दिया है मिक्स। अब ये जो हमने कॉफ़ी पाउडर डाला ना, ये आपके बालों को जड़ से काला बनाएगा, बालों में चमक लाएगा, आपके बालों में इतनी शाइनिंग आ जाएगी कि मैं सच बता रही हूँ, आप दोबारा से मेरी वीडियो पर आएंगे और मुझे कमेंट करेंगे कि मैम मुझे फ़ायदा मिला है, मेरे बालों में चमक आ गया, मेरे बालों का पीएच लेवल बढ़ गया है। करके देखिएगा, कहने की बात छोड़िए, आपको अपने बालों को जड़ से काला घना लंबा सिल्की शाइनी बनाना है तो इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए। आपके बाल अगर सफ़ेद हो चुके हैं तो उन बालों को ये काला कर देगा नेचुरल तरीके से, और अगर आपके बाल काले नहीं यानी कि सफ़ेद नहीं है तो बालों को सफ़ेद होने नहीं देगा। ठीक है, तो आप इसको लगाइए। कॉफ़ी पाउडर अपने आप में बहुत अच्छा होता है, एलोवेरा बहुत अच्छा होता है। अगर आपको पता होना तो इनके बारे में पढ़ लेना, आपको पूरा विश्वास हो जाएगा। ठीक है, अब आपको बात करें जैसे कि नुस्खा तैयार हो गया हमारा, तो अब आपको इसे लगाना कैसे, इसे लगाना है आपके बालों की जड़ों में। और जैसे कि हमेशा बाल जो सफ़ेद होते हैं जड़ से ही सफ़ेद होते हैं, तो आप क्या करें, आप अपने बालों की जड़ों में इसको लगा लीजिए अच्छे से, और लगा करके बस कुछ मत करना, मसाज कर देना। आप इसे लगाएंगे ना, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने कुछ अपने बालों में लगाया भी है। ठीक है, और लगा करके आपको क्या करना है, आप चाहें तो इसको रात भर के लिए छोड़ दीजिए, या फिर नहीं रात भर रख सकते हैं तो आप इसे तीन से चार घंटे ज़रूर छोड़िएगा। और उसके बाद आप शैम्पू मत करिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सिर्फ आपको पानी से अपने बालों को साफ कर लेना है, क्योंकि अगर आप, आप अपने बालों में शैम्पू करेंगे तो सारा कलर निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि तुरंत आप शैम्पू कर देंगे नहीं। आपको क्या करना है, पानी से धोइएगा, धोने के बाद में इसको एक दिन के लिए छोड़ दीजिए। एक दिन के बाद में आप शैम्पू कर लीजिए बालों में, आप देखना इतना अच्छा कलर पक्का हो जाएगा आपके बालों में। आप खुद देखेगा आपके सफ़ेद बाल आपको काले मिलेंगे। और अगर आपने लगातार हफ्ते में दो बार इसको इस्तेमाल कर लिया कुछ दिन तक, तो जड़ से काले होंगे, सच बता रही हूँ, बिल्कुल नेचुरल कलर आएगा। और बाल आप लोग बहुत सारा ढेर पैसा पैसा खर्च करते हैं ना बालों को चमकाने के लिए, हेयर स्पा, ये स्पा, वो स्पा, इसको करिएगा। कहने की बात सौ है, पर ये मैं आपको बता दूं बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और अच्छा नुस्खा है। विश्वास करिएगा, इसको लगाइएगा, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इसको लगाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा मेरा नुस्खा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।